बड़े माप के रंदे को चलाने के लिए बहुत कौशल की ज़रूरत होती है और यह एक दिन में नहीं सीखा जा सकता, इसलिए छोटे आकार के रंदे से शुरुआत करनी चाहिए। इसे चलाना उतना कठिन नहीं होता। लकड़ी को समतल करने के लिए रंदे के प्रयोग के चरणों को ध्यान से देखें। बड़े माप के रंदे में दो पॉइंट्स होते हैं। टूल का मुख्य एडजस्टमेंट पीछे स्थित एक छोटे बटन से होता है और जो टूल के नीचे के हिस्से में ब्लेड के बाहर निकलने की मात्रा को नियंत्रित करता है। दूसरा एडजस्टमेंट पॉइंट रंदे के आगे की ओर होता है, जो ब्लेड के उस मुँह के आकार को नियंत्रित करता है, जिससे होकर रंदे का ब्लेड गुजरता है। रंदे का मुँह अधिक बड़ा होने पर निकलने वाले चिप्स या छिलके कम टूटे हुए निकलते हैं। इस प्रकार लकड़ी की अधिक छिलाई होती है। जब लकड़े की पट्टी की सीध में समतल करना हो तो इसे चौड़ा किया जाता है, लेकिन जब कटे हुए टुकड़ों के किनारे पर समतल करना होता है तो इसे कम चौड़ा किया जाता है। साधारण रंदा आरी से काटी गई लकड़ी के किनारे के ग्रेन्स को प्रभावशाली ढंग से चिकना नहीं कर सकता, क्योंकि इसका ब्लेड काफ़ी तिरछा करके सेट किया जाता है। हालाँकि छोटे प्रकार के रंदे की ब्लेड का तिरछापन यानी ढाल थोड़ा कम होता है, जो आरी से कटे हुए किनारों को अच्छी तरह से चिकना कर देता है। जब आप यह कर रहे हो तो इस बात का ध्यान रखें कि आपके रंदे की दिशा किनारों से अंदर की ओर हो, आर पार नहीं नहीं तो कार्य के अंत में लकड़ी के फट जाने की आशंका बनी रहेगी।